आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello friends, यहाँ पे हमारे पास एक क्वेश्चन गिवन है, the heat of formation of water is given by, और यहाँ पे इसके चार ऑप्शंस गिवन है और यहाँ पे इसके इंथैल्पी चेंज। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है हीट ऑफ फॉर्मेशन, तो हीट ऑफ फॉर्मेशन को ही हम लोग इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन कहते हैं। ठीक है, और अगर इसका डेफिनेशन हम लोग नोट करें तो ये होता है enthalpy change for the formation of one mole of a substance from its elements, या कहें from its constituent elements present in their natural most stable form. ठीक है, तो हम लोगों ने क्या देखा, हमने देखा कि heat of formation is only known as enthalpy of formation, और इसका डेफिनेशन होता है enthalpy change for the formation of one mole of a substance from its constituent elements present in their natural most stable form. ठीक है, तो यहाँ पे ये है इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन का डेफिनेशन। अब हमें enthalpy of formation of water लिखना है। ठीक है, तो जो फॉर्मेशन हो रहा है यहाँ पे वाटर हो रहा है और वाटर का स्टैंडर्ड मोस्ट स्टेबल फॉर्म होता है लिक्विड फॉर्म। ठीक है, तो और इसमें वन मोल वाटर का फॉर्मेशन होना चाहिए एच टू ओ लिक्विड का। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन इसके कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स हैं। तो जो हाइड्रोजन होता है इसका स्टैंडर्ड मोस्ट स्टेबल फॉर्म होता है गैस, और जो ऑक्सीजन होता है इसका भी स्टैंडर्ड मोस्ट स्टेबल फॉर्म होता है गैस। अब इसको बैलेंस करें तो यहाँ पे आएगा हाफ ओ टू गैस। ठीक है, तो यही हो गया reaction of formation of H two O. ठीक है, या कहें इसी रिएक्शन का जो इंथैल्पी चेंज होगा ये इसे हम कहेंगे heat of formation of water या enthalpy of formation of water. ठीक है, तो इसमें हमने क्या-क्या बातों का ध्यान रखा कि यहाँ पे एच टू ओ लिक्विड का फॉर्मेशन होना चाहिए क्योंकि एच टू ओ एच टू का जो स्टैंडर्ड मोस्ट स्टेबल फॉर्म है वह है लिक्विड, और यहाँ वन मोल होना चाहिए। और जो इसके कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स थे वो भी उसके नेचुरल मोस्ट स्टेबल फॉर्म में होने चाहिए थे। यहाँ पे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, और इन दोनों का स्टैंडर्ड मोस्ट स्टेबल फॉर्म होता है गैशियस फॉर्म, और इसे हमने बैलेंस किया, ठीक है। तो ये है इसका रिएक्शन। अब बात आती है इसकी डेल्टा एच की, ठीक है। तो डेल्टा एच हम लोग, ऐसे तो ये वैल्यू हमें याद ही होता है, ठीक है। ये वैल्यू होता है minus sixty eight point three kilo calories, ठीक है। और यही होता है enthalpy of formation of water. अगर हम लोग इसका साइन जो है ये नेगेटिव है और ये जो ओवरऑल रिएक्शन है ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है। इसे हम लोग यहाँ पे समझ सकते हैं। यहाँ पे जो हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन गैस है, इन दोनों के बीच में बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, ठीक है। और बॉन्ड फॉर्म हो रहा है मतलब एनर्जी रिलीज हो रही है, इसके वजह से जो नेट ये रिएक्शन है ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे ये साइन का ये एक्सप्लेनेशन है और जो मैग्नीट्यूड है ये हमें याद ही होता है। तो इसका इंथैल्पी चेंज हो गया minus sixty eight point three kilo calories, ठीक है। तो अब बस इसे हमें ऑप्शंस में मिला लेना है। तो हम लोग यहाँ देख सकते हैं कि जो ए ऑप्शन गिवन है ये हमें गिवन है H two gas plus half O two gas gives gives H two O liquid, और इसका इंथैल्पी चेंज हमें गिवन है minus sixty eight point three kilo calories, मतलब A is the right answer for this question, ठीक है। अगर हम लोग बी ऑप्शन देखें तो बी ऑप्शन में यहाँ पे two mole H two O liquid का फॉर्मेशन हो रहा है, इसीलिए ये हमारा सही आंसर नहीं है, ठीक है। अब अगर हम लोग सी ऑप्शन देखें तो सी ऑप्शन में जो इंथैल्पी चेंज की वैल्यू है वो heat of formation of water के बराबर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो एच टू ओ है ये भी लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए था और ये गैस फॉर्म में दिया हुआ है, सो इसके वजह से ये गलत होता है, ठीक है। अब अगर हम लोग डी ऑप्शन देखें तो डी ऑप्शन में H two gas plus half O two gas gives gives H two O liquid, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इंथैल्पी चेंज है में जो साइन है ये हमें गलत गिवन है, तो इसीलिए ये भी हमारा आंसर नहीं है। इसका जो साइन होना चाहिए था ये होना चाहिए था नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पे एच टू और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस के बीच में बॉन्ड फॉर्म हो रहा है और बॉन्ड फॉर्म हो रहा है तो एनर्जी रिलीज हो रही है, और जो ओवरऑल जो ये रिएक्शन है ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है। मतलब डेल्टा एच की वैल्यू क्या है, नेगेटिव, तो A is the right answer for this question. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।